नमस्कार सुवा के दस्वत चुके हैं उस्वागत थे आपका रिपाब्लिक भारत पर मैं हूँ आपके साथ अनामिका सिंग कालिस बुचे ने मेरे साथ प्रगती के साथ साथ गायतरी भेली की शुरुवात करेंगे बड़ी खबर के साथ जो क्यारी नीट विवाद को लेकर नीट विवाद मामले में थोड़ी दिर में सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई होने जा रही है तीन तीन याचिकाओं पर आज सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई होनी है जिसके तहत अलग-अलग जो याचिकाओं है जो इस पूरी प्रक्रिया को लेकर के जो तरीके से की गई है उस पर भी सुनवाई की जाएगी सुप्रेम कोड के जस्टिस विक्रमनात और जस्टिस संदीप मेहता की बेंच पूरे मामले के सुनवाई करेगी अलग पांडे ने सुप्रिम कोट में याचिका दाखिल की है और इस याचिका में यह कहा गया है कि एनाइटी परिक्षा और आयुजित करने की जो प्रक्रिया है उसको मजबूत कैसे किया जाए इसको लेकर के इनकी याचिका है साथ ही साथ अगर बात की जाए तो 2024 की जो परिशा प्रक्रिया है और परिणामों की जाच के लिए सुप्रिम कोट की निगरानी में यहाँ पर मांग भी की गई है कि किस तरीके से और एक और बड़ी खबर का रुक कर लेते हैं खबर सामने आ रही है जहां देश में शात्रों की परिशानी किस तरीके से बढ़ती जा रहे है देख सकते हैं री नीट की मांग की जा रही है सवाई माधुपूर की बात करेंगे राजिस्तान के जहां पर साफतोर पर दिखाई दे रहा है कि दूबारा नीट परिक्षा कराई जाए यह कहा जा रहा है नतीजों पर सवाल खड़े हो रहे हैं जिसे नहींव को लेकर के व्राइश करतोव कि नहीं estratो है इस नंचाने आप नहीं है कि удивित को लेकर केरे नंचान रपर मिलिसा। दिसरी नाँकर को लेकर के पुर्लिस्टी कर 1970 कर दूर नहीं है बिए नहीं है कि यसली कि में घ्लिसा गूरूस, यही है कि आंक मैं तो से पुछ पांस्तारी को अले एक्षिडेन्ट के लिए गातना हुआ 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 है। आप गिवन आप गुवन थे यह ना एक प्रेस रिलीस तो एंटेए ने भी दिया है। ने बिलकुर दिया है। मेरे आदारकर ही उन्होंने भी बनाया हुआ है। जानना चाहरा हूं कि जो पांटारी को हुआ बस अतने ही चीज को में पोगटना चाहरा हूं। जानना चाहरा हूं। अलरडी तरह बहुत अलजा हुआ है, I don't want to make any more confusion. The problem is, already yesterday the intelligence people had come here, I have already explained them, everything is done. Now, I don't want to create any more confusion. Let India, this is a political mohamla, so I have been told that I should not be talking to any press. or not to give any messages to anybody.